हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to online GYAN by ANAND। तो मेरे उत्तराखंड के प्यारे साथियों, बीते दिन हमारे उत्तराखंड में एक न्यूज खुशी की लहर हमारे उत्तराखंड के युवाओं को दे आई। वो है साथियों, उत्तराखण्ड पुलिस कॉन्स्टेबल भर्ती का इंतजार कर रहे हमारे उत्तराखंड के युवाओं के इंतजार को ब्रेक उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने बीते शाम लगा दिया है। 1521 पुलिस कांस्टेबल हेतु विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। आप लोग इसके लिए 3 जनवरी 2022 से आवेदन कर सकते हो यूके ट्रिपल एस सी चयन आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर। तो मेरे उत्तराखंड के साथियों, आपको एक कंप्लीट वीडियो की ज़रूरत पड़ रही है, आवश्यकता है आपको उत्तराखंड पुलिस भर्ती की एक कंप्लीट वीडियो की, जो आपको बता पाए उत्तराखंड की इस भर्ती की पूरी डिटेल। तो मैं आनंद मेहरा आज इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी ए टू जेड जानकारी, पूरी ए टू जेड इस भर्ती का कच्चा चिट्ठा आपके सम्मुख प्रस्तुत करने वाला हूं। जैसे उत्तराखंड में आई इस भर्ती के लिए फिजिकल कैसा रहेगा, फिजिकल कब होगा, फिजिकल पहले होगा या रिटर्न होगा, और कब तक यह रिटर्न होगा और कब तक यह फिजिकल होगा, इसके बीच में कितना समय अंतराल होगा, क्या बंदी रक्षक का फिजिकल भी इसी कांस्टेबल के साथ होगा, मेडिकल जांच कब होती है और क्या-क्या मेडिकल में होता है, आयु सीमा से वंचित हमारे जो युवा हैं उनको अब क्या करना है, क्या आयु सीमा बढ़ने के चांस हैं, और एसआई की भर्ती कब आ रही है, क्या आचार संहिता के पहले आने के चांस हैं। तो इतने सवाल हमारे उत्तराखंड के युवाओं के जहन में इस समय दौड़ रहे हैं। तो मेरे उत्तराखंड के भाइयों और बहनों, आप लोग उत्तराखंड पुलिस में आई इस भर्ती के लिए आवेदन करोगे तो इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर वॉच कर लेना, क्योंकि आपका एक एक सवाल इसमें क्लियर होगा। आप लोग इस फॉर्म को भरने से वंचित ना हो, आप कहीं गलती ना कर बैठो, इसीलिए पूरी जानकारी आप लोग इसको देखते हुए चलना, क्योंकि आपको एक कंप्लीट वीडियो की ज़रूरत इस समय पड़ रही है जो आपको एक पूरी प्रमाणिक इन्फॉर्मेशन दे पाए। चलिए ले चलते हैं स्टेप वाइज आपको बताते हैं। थोड़ा सा वीडियो लंबी हो सकती है, बस आप लोग बने रहेगा, अच्छी जानकारी है। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से 28 दिसंबर 2021 को 1521 पुलिस कांस्टेबल हेतु विज्ञप्ति जारी कर दी है। आप लोग सब लोग जानते हैं इस विज्ञप्ति में जो 1521 पद हैं, इसमें आरक्षी संवर्ग यानी जनपदी पुलिस पुरुष के सात सौ पिचासी पद हैं, पीएससी आईआरबी पुरुष के दो सौ पद हैं। फायरमैन जिसमें पुरुष एंड महिला दोनों हैं, उसमें 445 पद हैं। इन तीनों जो इसमें संवर्ग हैं, इनको मिलाकर 1521 पदों हेतु तो यह नोटिफिकेशन आयोग की ओर से बीते दिन जारी हुआ है। आप लोगों को इसके लिए आवेदन करने के लिए क्या योग्यता, क्या उम्र सीमा होनी चाहिए, वो तो हम आपको बताएंगे ही अभी, बट उससे पहले आपको बता दें, आवेदन करने के लिए आपको जाना पड़ेगा W W dot U K triple S C dot com की ऑफिशियल वेबसाइट में। वहाँ पर आपको ऑनलाइन आवेदन के लिए लिंक मिलेगी तीन जनवरी 2022 से। कब तक मिलेगी लिंक? 16 फरवरी 2022 तक। मेरे उत्तराखंड के मित्रगणों, आपको आवेदन करना है तो इसी जनवरी माह में कर देना, फरवरी का इंतज़ार मत करना, क्योंकि आप लोग सब लोग जानते हैं हमारे उत्तराखंड में कहावत है, फरवरी आता जल्दी है जाता भी फरफर है। तो इसीलिए फरवरी का इंतज़ार न करें, जनवरी में ही आप, आप लोग अपना आवेदन सुनिश्चित कर रहे हैं। चलिए आपको बताते हैं कि किन पर कितने पद हैं, किस कैटेगरी में कितने पद हैं, फिर आपको ले चलेंगे इसकी योग्यता एंड उम्र सीमा की ओर। पहले पदनाम है उत्तराखंड पुलिस आरक्षी पुरुष संवर्ग। साथियों, इसमें उत्तराखंड पुलिस संवर्ग में जो हमारा आरक्षी पुलिस है, इसमें टोटल जो पोस्ट है सात सौ पिचासी है, जिसमें सामान्य वर्ग जनरल कास्ट के अभ्यर्थियों के लिए 416 पद हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए है 79, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए है 110, अनुसूचित जनजाति एसटी के लिए है 31 और अनुसूचित जाति एससी के लिए है 149। और इसमें कुछ सब कैटेगरीज भी हैं, जैसे तीन पद इसमें डिफेंडेंट के लिए हैं, एक्स सर्विसमैन के लिए भी हैं, ऑर्फन के लिए इसमें सात पद रखे गए हैं, क्योंकि इनको पाँच परसेंट कोटा यहाँ पे उत्तराखंड की सरकारी पदों पर भर्तियों में मिलता है, तो इनके लिए भी पाँच परसेंट पद, टोटल पदों के पाँच परसेंट पद जो है अलॉट होते हैं। आप लोग इसमें देख सकते हैं मित्रों। दूसरा आता है इसमें उत्तराखंड आरक्षी पीएससी आईआरबी पूरी पुरुष संवर्ग है ये भी, इसमें टोटल पोस्ट है 291, इसमें सामान्य कोटे के तहत बन रही हैं सीटें 154, जिसके अंतर्गत हमारी तीन पोस्टें जो है डिफेंडेंट की हैं, एक्स सर्विसमैन की हैं और ऑर्फन के आठ हैं, और जो होम गार्ड के हैं वो आठ हैं, और जो जनरल सामान्य के बने हैं 127 बन रहे हैं। तो इस तरीके से आपको चलना है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के 29, अन्य पिछड़ा वर्ग के 41, अनुसूचित जनजाति के यानी एसटी के 12 और अनुसूचित जाति एससी के 55। किसके अंतर्गत? उत्तराखंड आरक्षी पीएससी संवर्ग के अंतर्गत, पुरुष संवर्ग है ये।
चलिए आपको बताते हैं मित्रों, इसमें वेतनमान आजकल क्या दिया जाता है। तो लेवल थ्री की जॉब है, इक्कीस हज़ार सात सौ से आप लोग पहुंचोगे उनसत्तर हज़ार तक। तो मित्रों लेवल थ्री की जॉब है, बेस्ट एंड बेस्ट जॉब है मित्रों। और आपको बता दें आपको आवेदन करने के लिए क्या होना चाहिए, विदाउट एनी डिवीजन आपको इंटरमीडिएट पास होना चाहिए उत्तराखंड के किसी भी विश्वविद्यालय से, बाहर के विश्वविद्यालय से नहीं, उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर से आपको इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। बस कोई भी क्वालिफिकेशन और अदर आपको नहीं चाहिए, only intermediate without any division. तो ये आपको याद रखना है, ट्वेल्थ पास कोई भी डिवीजन आपकी हो, किसी भी स्ट्रीम से हो, आप लोग इसके लिए आवेदन के पात्र हैं। अब आती है बात उम्र सीमा की, अभी आपको बताते हैं कहाँ से एज काउंट हो रही है। उससे पहले आपको बता देते हैं मित्रों, इसमें शारीरिक नाप जोख क्या-क्या होती है। उम्र सीमा तो हम आपको अभी बताएंगे, तो पहले ले चलते हैं आपको इसके किसकी ओर, इसके शारीरिक नाप जोख की ओर। तो शारीरिक अर्हता जो इसमें है साथियों, ऊंचाई, ऊंचाई आपको ध्यान रखनी है। सामान्य यानी general caste, OBC and SC अभ्यर्थियों के लिए जो हाइट है वो कितनी है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। ध्यान रखो, नोट करें, जनरल कास्ट के हमारे उत्तराखंड के अभ्यर्थी, ओबीसी कास्ट के हमारे उत्तराखंड के अभ्यर्थी और अनुसूचित जाति एससी के हमारे उत्तराखंड के अभ्यर्थी, उनकी हाइट है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। और यदि आपके पास हिल सर्टिफिकेट यानी आप पहाड़ी जिलों से बिलोंग करते हैं तो आपके पास हिल सर्टिफिकेट होगा, हिल सर्टिफिकेट तहसील से आपका बनता है। तो यदि हिल सर्टिफिकेट आपका है तो पाँच सेंटीमीटर की आपको छूट मिलती है। तो हिल सर्टिफिकेट लगाकर आपकी हाइट होनी चाहिए एक सौ साठ सेंटीमीटर। अनुसूचित जनजाति यानी आप लोग एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट होनी चाहिए एक सौ सत्तावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। नोट कर लो, ध्यान रख लो। दूसरी बात आती है सीने की माप यानी आपकी चेस्ट कितनी होनी चाहिए, इसमें भी कास्ट वाइज है चेस्ट, चेस्ट भी सामान्य ओबीसी और अनुसूचित जाति जो हमारे अभ्यर्थी हैं उत्तराखंड के, उनकी जो सीने की माप है यानी छाती कितनी होनी चाहिए, बिना फुलाए आपकी जो चेस्ट होनी चाहिए 78.8 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और फुलाना आपको 5 सेंटीमीटर है, फुला के आपकी जो चेस्ट है 83.8 सेंटीमीटर होनी चाहिए। आपको अवगत करा दें मित्रों, इसमें चेस्ट में बहुत से विद्यार्थी, बहुत से हमारे उत्तराखंड के अभ्यर्थी बाहर होते हैं, तो अपने चेस्ट की आपको अच्छी खासी तैयारी करनी है क्योंकि चेस्ट में इसमें बहुत से बाहर हो जाते हैं। और पर्वतीय यदि हिल सर्टिफिकेट आपके पास है और एसटी कैटेगरी से आप लोग बिलोंग करते हैं या आपके पास हिल है या आप लोग एसटी से हैं, तब आपको यहाँ पे दो सेंटीमीटर की छूट मिलेगी किसमें, चेस्ट में। हिल सर्टिफिकेट और एसटी वालों को दो सेंटीमीटर की छूट मिलती है छाती में। 76.3 सेंटीमीटर आपकी चेस्ट होनी चाहिए और फुलाकर आपको पाँच सेंटीमीटर यहाँ भी फुलाना है 81.3 सेंटीमीटर। तो हाइट एंड सीने की माम हमने आपको बता दी। अब बात आती है कि शारीरिक दक्षता परीक्षण। मित्रों, शारीरिक दक्षता परीक्षण है फिजिकल मानक। आपको फिजिकल में क्या-क्या देना पड़ेगा। फिजिकल आपको अवगत करा दें, फिजिकल इस पुलिस कांस्टेबल भर्ती का पहले होगा, उसके बाद रिटर्न होगा। फिजिकल के मार्क्स जुड़ते हैं, 100 मार्क्स का फिजिकल होता है, 100 मार्क्स का टेस्ट होता है। फिजिकल के मार्क्स आपके जुड़ेंगे कांस्टेबल में, एसआई में नहीं जुड़ते हैं। और यहाँ पर और टेस्ट के मार्क्स आपको इन 200 में से आपकी मेरिट बनती है। तो आपके पास चांस है, यदि आप लोग अपना फिजिकल अच्छा देते हैं, आप फिजिकल तो आपके हाथ में है, यदि आप लोग फिजिकल अपना अच्छा मारते हैं तो आपके निकलने के चांस ज़्यादा होते हैं टेस्ट में, क्योंकि हर लोग अपनी टेस्ट में अपनी स्तर से तैयारी करता है, जिसका वहाँ पे अच्छा लग गया वो सही रहता है। तो फिजिकल आपको अपने हाथ में है, 90 क्रॉस आपको अपना फिजिकल लेके चलना है, तो 90 क्रॉस आपको अपना फिजिकल जरूर देना है। चलिए स्टेप वाइज आपको ले चलते हैं, पहले बॉयज फिजिकल की ओर, फिर लेंगे गर्ल्स फिजिकल की ओर। तो बॉयज फिजिकल में आएंगे cricket ball throw. Cricket ball throw आपको फेंकना है साथियों, 20 मार्क्स का है, 20 पूर्णांक आपको मिलेंगे। यदि आप लोग 70 मीटर फेंक देते हैं तो एक्सेलेंट आओगे, 20 बाय 20 मार्क्स आपको मिलेंगे। यदि आप लोग 65 मीटर फेंकते हो तो आपको 16 मार्क्स यहाँ पे दिए जाएंगे। यदि आप लोग 60 मीटर फेंकते हो तो 14 मार्क्स, यदि आप 55 मीटर फेंकते हो तो 12 मार्क्स, 50 मीटर फेंकते हो तो 10 मार्क्स यहाँ पे मिलेंगे आपको। 20 मार्क्स चाहिए तो आपको 70 मीटर क्रिकेट बॉल थ्रो फेंकना पड़ेगा, 4 पीस की बॉल होगी, भारी वेटेड होती है। दूसरा आपको जाना पड़ेगा फिर फिजिकल दूसरे स्टेप में लंबी कूद। तो लंबी कूद भी 20 मार्क्स की है। यदि आपको 20 बाय 20 मार्क्स चाहिए तो लंबी कूद आपको 18 फीट कूदनी पड़ेगी। यदि आप लोग 17 फीट कूद गए तो 18 नंबर दिए जाएंगे, 16 फीट कूद गए तो 16 नंबर, 15 फीट कूद गए तो 14 और 14 फीट बारह और 13 फीट कूद गए तो आपको 10 मार्क्स दिए जाएंगे। आपको बता दें आपको फिजिकल में 50 नंबर लाने जरूरी हैं। यदि आप लोग फिजिकल में क्वालिफाई नहीं हो पाते हैं तो आपको यहीं पर ही डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा। ऐसा है, आपको फिजिकल में क्वालिफाई करना भी जरूरी है, आपको क्वालिफाई अवश्य करना है। तीसरा आता है चिन अप, जिसको हम क्या कहते हैं, बीम कहते हैं। इसमें 20 नंबर का होता है।
यदि आप लोग 10 चिन्ह बीम कहते हैं जो ऊपर को मारते हैं हम, यदि आप लोग 10 मार देते हैं तो एक्सलेंट माना जाएगा, 20 बाय 20 मार्क्स आपको दिए जाएंगे। 9 बार छू देते हैं ऊपर तो आपको 16 मार्क्स, यदि 8 बीम मार देते हो चिन्ह आप 14 मार्क्स, 7 बीम मारते हो 12 मार्क्स, 5 बार आप छू देते हो ऊपर तो आपको 10 मार्क्स यहाँ पे दिए जाएंगे। तो आपको इसमें एक्सलेंट आना है तो मित्रों आपको चिनअप मारने पड़ेंगे 10, तभी आपको 20 मार्क्स यहाँ पे मिलेंगे। फिर आता है दंड बैठक। बैठक आपको 10 मार्क्स का है और दंड है 10 मार्क्स का। यदि आपको दंड बैठक में 20 बाई 20 मार्क्स चाहिए तो आपको 2 मिनट में 100 बार बैठना पड़ेगा, तो आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। और 2 मिनट में 80 बार आप बैठ गए तो 8, 2 मिनट में आप लोग 65 बार बैठ गए 6, 2 मिनट में 50 बार बैठ गए 4 मार्क्स यहाँ पे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और दंड आप लोग मारते हैं 25 बार मारते हैं तो 4 मिनट में तो 4 मार्क्स, और हाईएस्ट है 75 बार मारते हैं तो आपको यहाँ पे 10 मार्क्स दिए जाएंगे। आप लोग जो डिप्स मारते हैं वह है ये, ठीक है। 75 मारने आपको 10, यदि एक्सलेंट मारना है तो ये ध्यान रखना आपको 75 का। अगला है दौड़ चाल, इसमें होती है 3 किलोमीटर की दौड़। यदि आपको एक्सलेंट मारते हो 20 मार्क्स आपको मिलेंगे। 3 किलोमीटर आप, आप लोग 10 मिनट में मारते हो तो 20 नंबर। यदि आप लोग 3 किलोमीटर 12 मिनट में मारते हो तो 18 नंबर मिलेंगे। 3 किलोमीटर आप लोग 14 मिनट में मारते हो तो 16 नंबर, 16 मिनट में मारते हो तो 14, 18 मिनट में मारते हो तो 12। यदि आप लोग 20 मिनट में क्वालिफाई करते हो अपनी दौड़ तो आप भी आपको 10 मार्क्स दिए जाएंगे। तो दौड़ 3 किलोमीटर है, एक्सलेंट मारते हो 10 मिनट में तो आपको 20 मार्क्स यहाँ पे दिए जाएंगे। तो टोटल हमारा फिजिकल हो गया 100 मार्क्स का, 100 मार्क्स का हमारा टेस्ट होगा। टेस्ट साथियों हमारा उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लेगा, फिजिकल हमारा उत्तराखंड पुलिस मुख्यालय करवाएगा। और यूके ट्रिपल एस सी चयन आयोग का जो सामान्य सिलेबस है जिसमें 40 मार्क्स की उत्तराखंड जीके है, 20 मार्क्स की हमारी हिंदी व्याकरण है और 20 मार्क्स का हमारा जनरल स्टडी है और 10 मार्क्स का हमारा कंप्यूटर है, 10 मार्क्स की हमारे रीजनिंग है। तो यह पेपर मीडियम है, इसी तरीके से आप लोग तैयारी करिएगा। अभी हम वीडियो के अंत में आपसे आपको सिलेबस प्रोवाइड, इसका पेपर पैटर्न प्रोवाइड हम करवा देंगे। अभी वीडियो के अंत तक आप लोग जाइएगा। दूसरा पदनाम हमारा फायरमैन अग्नि समन, जिसमें पुरुष एंड महिला दोनों हैं। इसमें महिला के पद भी अलॉट हैं, तो महिला का फिजिकल होगा। अब बताते हैं महिला का फिजिकल में क्या-क्या होता है।
तो मेरे मित्रगणों, इसमें जो पूरे पद हैं 445 हैं, जिसका पद का नाम है फायरमैन अग्निशमन अग्निशमन एवं आपात सेवा विभाग, पुरुष एंड महिला के दोनों पद हैं। सामान्य के 445 में दो सौ सैंतीस सीटें हैं, सामान्य वोमेन की इसमें 71 सीटें हैं और आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस के 44 सीटें हैं और ईडब्ल्यूएस वोमेन के 13 सीटें हैं और अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के बासठ सीटें हैं और ओबीसी वोमेन के 19 सीटें हैं और अनुसूचित जनजाति के 17 सीटें हैं और अनुसूचित जनजाति एसटी वोमेन के 5 सीटें हैं। अस्सी के पिचासी सीटें हैं, अस्सी वोमेन के 25 सीटें हैं। तो अन्य कैटेगरीज यहाँ पे है, एक्स सर्विसमैन के चार, तीन, दो, ग्यारह, ट्वेंटी सीटें हैं। तो इस तरह से आप लोग जान गए कि फायरमैन के अंतर्गत पुरुष एंड महिला के फोर, फोर, फाइव पद हैं इसमें। अब ले चलते हैं इसके वेतनमान की ओर। इक्कीस हज़ार सात सौ इसका वेतनमान है, लेवल थ्री की जॉब है ये भी। और इसके लिए क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए, इंटरमीडिएट पास होना चाहिए आपको, without any division, without any stream. आपने बार पास किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। बताते हैं अब महिलाओं का फिजिकल, महिलाओं की शारीरिक नापजोख परीक्षा। चलिए हमारे उत्तराखंड की सारी बहनें देख लें आपका जो फिजिकल है क्या क्या पूछा जाएगा। आपकी जो हाइट है, सामान्य कैटेगरी से आप लोग हो, ओबीसी कैटेगरी से आप लोग हो और एससी कैटेगरी से आप लोग हो, तो आपकी हाइट होनी चाहिए महिला अभ्यर्थियों की हमारे एक सौ बावन सेंटीमीटर। आप लोग अनुसूचित जनजाति यानी एसटी से बिलोंग करते हो तो आपकी हाइट होनी चाहिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर। यदि आप को आप लोगों के पास हिल सर्टिफिकेट है तो आपकी हाइट होनी चाहिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर। और आपकी वजन यहाँ पर नापा जाएगा 45 किलोग्राम आपका वजन होना अनिवार्य है। तो हाइट के हिसाब से आपका 45 केजी से अब वजन होना अनिवार्य है। अब ले चलते हैं आप आपके फिजिकल की ओर। हमारे उत्तराखंड की महिलाएं सारे ध्यान दें, हमारे उत्तराखंड की बहनें सब ध्यान दें। फिजिकल आपका क्या क्या होगा आपको बता दें। क्रिकेट बॉल थ्रो पहला आपका होगा, 20 मार्क्स का होता है। यदि आप लोग एक्सलेंट इसमें मारते हो तो आपको 32 मीटर फेंकना पड़ेगा क्रिकेट बॉल थ्रो। और 28 मीटर फेंकते हो आप लोग तो 16 नंबर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। 24 मीटर फेंकते हो तो 14 नंबर, 20 मीटर फेंकते हो तो 12 नंबर, 16 मीटर फेंकते हो तो 10 मार्क्स। इसके बाद यदि आप लोग यहाँ पे अच्छा प्रदर्शन कर देते हो तो दूसरे स्टेज में आते हो लंबी कूद। तो लंबी कूद 20 अंक की है। यदि आपको 20 बाय 20 मार्क्स चाहिए तो आपको 13 फीट कूदना पड़ेगा। यदि आपको 18 नंबर प्रोवाइड किए जाएंगे 12 फीट यदि आप कूदते हो तो, और 10 फीट आप लोग मारते हो तो 14 नंबर, 9 फीट कूदते हो तो 12, 8 फीट कूदते हो तो 10 मार्क्स। अगला है दौड़ है 50 मीटर, तो दौड़ आपकी 50 मीटर है, शटल रेस है, दौड़ है इसके बाद तो 50 मीटर आपकी दौड़ है 11 सेकंड में मारते हो तो 20 मार्क्स आपको दिए जाएँगे। फास्ट रेस है, बारह सेकंड में मारते हो अठारह नंबर, तेरह सेकंड में मारते हो तो सोलह नंबर, चौदह सेकंड में मारते हो चौदह, पंद्रह सेकंड में आप लोग पचास मीटर मारते हो तो बारह नंबर, पचास मीटर आप लोग सोलह सेकंड में मारते हो तो दस नंबर। यदि आपको बीस बाई बीस मार्क्स चाहिए तो मेरी बहनों आपको ग्यारह सेकंड में मारना पड़ेगा बीस मार्क्स लेने के लिए पचास मीटर, ठीक है। इसके बाद शटल रेस, सौ मीटर की आपकी शटल रेस है, चार राउंड है आपके। यदि आप लोग इसमें छब्बीस सेकंड में मार देते हो तो बीस मार्क्स, यदि आप लोग सत्ताईस सेकंड में मारते हो अट्ठारह मार्क्स, अट्ठाईस सेकंड में मारते हो तो चौदह, उनतीस सेकंड में मारते हो तो दस मार्क्स। इसके बाद आता है आपका स्कीपिंग, स्कीपिंग बीस मार्क्स की है। यदि आप लोग स्कीपिंग बीस मार्क्स चाहिए तो अस्सी बार आपको लगाना पड़ेगा एक मिनट के टाइम में। पिचहत्तर बार कर देते हैं तो एक मिनट में तो आपको अठारह, इसी तरह से आप लोग देख सकते हैं सत्तर बार में सोलह और पैंसठ बार कर देते हो चौदह, और टाइमिंग जो है वही एक मिनट है। तो इस तरह से हमारी महिला अभ्यर्थियों का भी फिजिकल हो गया, पुरुष का हो गया। इसके बाद आता है इसमें फायरमैन पुरुष अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक नापजोख परीक्षा। तो अलग-अलग है, महिलाओं का हमने बता दिया। अब आता है फायरमैन के अंतर्गत पुलिस पुरुष का। तो फायरमैन पुरुष का यदि आप लोग फॉर्म भरोगे तो आपकी हाइट एंड जो चेस्ट है सेम टू सेम है, जो हमने बता दिए। इस पर्वतीय क्षेत्रों के लिए एक सौ साठ, साठ सेंटीमीटर, एक सौ अड़सठ वहाँ पे है और एक सौ सत्तावन अनुसूचित जनजाति के लिए है। और सीने की माप जो है इसमें बिना फुलाए 81.3 सेंटीमीटर है और फुलाने के बाद 86.3 सेंटीमीटर है। मेरे मित्रों, सीने की माप फायरमैन में ज़्यादा है, आप लोग ध्यान रखिएगा। सीने की माप सभी वर्ग के लिए यहाँ पे समान है। 81.3 सेंटीमीटर बिना फुलाए है और फुलाने के बाद 86.3 सेंटीमीटर है। और यहाँ पर कोई भी मानक आपका काम नहीं आएगा, आपकी सबकी चेस्ट सेम होनी चाहिए यहाँ पे। अगला आता है फायरमैन में फिजिकल की ओर। फिजिकल वही है मित्रों, सत्तर मीटर आप लोग फेंकते हो क्रिकेट बॉल थ्रो तो बीस मार्क्स, पैंसठ मीटर फेंकते हो तो सोलह मार्क्स, लंबी कूद अठारह फीट है बीस मार्क्स हुआ। इसमें चिनअप है दस बार छूते हो तो बीस मार्क्स, और दंड बैठक है फिजिकल वही है बॉयज़ का, आप लोग सब लोग जानते हैं, तो तीन किलोमीटर वो है जो अभी हमने आप बताया। अब आती है कि फायरमैन में जो टेस्ट है कैसा होगा, दो घंटे का पेपर है, सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन, सामान्य हिंदी का पेपर जो हमने आपको बताया अभी, ठीक है मित्रों। तो ये चीज़ें हमने बताई दी। अब आपको ले चलते हैं कि इसमें आयु सीमा की ओर। तो सबसे बड़ा सवाल है आयु सीमा का, फिर आते हैं मेडिकल की ओर हम लोग। तो आयु सीमा जो हो रही है काउंट एक जुलाई 2021 से काउंट हो रही है। तो सभी बच्चे ध्यान दें, एक जुलाई 2021 से आप लोग अपनी एज काउंट करें। यदि आप लोगों की एज एक जुलाई 2021 को 18 वर्ष हो रही है, यानी 18 वर्ष से आपको लग रहा है या कंप्लीट हो रही है, और 22 वर्ष और 22 वर्ष नॉर्मली एज है पुराने नियमावली के तहत, एक वर्ष कोरोना की वजह से यहाँ पे छूट दे रखी है, तो 18 से 23 वर्ष तक के हमारे उत्तराखंड के युवा इसके लिए, जनरल कास्ट के युवा और ईडब्ल्यूएस कास्ट के युवा इसके लिए आवेदन के पात्र हैं। और हमारी महिलाएं जो उत्तराखंड की हैं 18 से 25 साल तक अपना 25 और एक साल की कोरोना की वजह से छूट 26 साल, तो 18 से 26 साल है हमारे उत्तराखंड की महिलाओं की एज और 18 से 23 साल है हमारे उत्तराखंड के जनरल ईडब्ल्यूएस कास्ट के युवाओं की एज। जो एज काउंट हो रही है 1 जुलाई 2021 से काउंट हो रही है। और पाँच पाँच साल की छूट किसको दे रखी है, S C, S T and O B C वालों को दे रखी है। तो O B C, S T and S C वाले 28 साल तक इसमें भर सकते हैं। 1 जुलाई 2021 से आपको अपनी एज काउंट करनी है, ठीक है। अब बात आती है इसमें कुछ और को भी दे रखी है, जैसे होमगार्ड और जो हमारे सेना में वीर गति प्राप्त सैनिकों के जो परिवार के आश्रित हैं उनको 5 वर्ष की छूट यहाँ पे दे रखी है आयु में। इस तरह से बहुत से हैं, आप लोग इस नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिएगा। बात आती है मित्रों इसमें, अब हमने सारी चीज़ें आपको कवर करवा दी। अब आती है बात कि हम आवेदन कैसे करेंगे। आवेदन करने के लिए आपको उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन की ऑफिशियल वेबसाइट में जाना पड़ेगा। ऑफिशियल वेबसाइट में यदि आप जा, जाएंगे 3 तारीख से यहाँ पे लिंक आ जाएगी। लिंक में आप लोग जाना तो आपका वहाँ पे शो हो जाएगा, वो तो हम आपको बता देंगे जब लिंक इसकी आएगी, ठीक है। अब आपको ले चलते हैं इसकी मेडिकल की ओर, ठीक है। मेडिकल कैसा होता है बताते हैं। चलिए, मेडिकल परीक्षा जो होगी इसमें मित्रों उसकी ओर आपको ले चलते हैं। यह है चिकित्सा एवं स्वास्थ्य परीक्षण, ठीक है। सब लोग ध्यान दें, अभ्यर्थी मेडिकल रूप से फिट होना चाहिए, ठीक है, मेडिकल रूप से फिट होना चाहिए। आपकी आंखों का पहले टेस्ट होगा, सिक्स बाई सिक्स आपकी आंख होनी चाहिए और दूसरी आंख सिक्स बाई नाइन से कम नहीं होनी चाहिए। आंखों का टेस्ट आपका पहले होगा और बिना चश्मे के दाहिनी आंख से काम करने वाले अभ्यर्थियों के लिए दाहिनी जो आंख है सिक्स बाई सिक्स और बाईं आंख से सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। यदि आप लोग चश्मा पहनते हो तो आपकी आंखें सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए और यदि आप लोग चश्मा नहीं पहनते हैं तो एक आंख सिक्स बाई सिक्स दूसरी आंख सिक्स बाई नाइन से कम नहीं होनी चाहिए। और यदि आपकी अलग जैसे सटा घुटना आपका है, सपाट पैर है, वोर लेग है, वेरिकोस है, वेन है, हकलाते हो आप लोग, विकलांग विकलांगता है, तो ये जो ड्यूटी के दौरान समस्या पर बाधा करती हैं, ये सभी जो है मेडिकल में अयोग्य माने जाएंगे। तो ये चीज़ें यदि आपके पास है भी, आप लोग सटा घुटना है तो इस पर आप लोग थोड़ा वर्क कर कर अपना ठीक करवा सकते हैं, तो करवा लीजिएगा यदि आप लोग इसके अंतर्गत में आते हैं तो। तो मेडिकल में क्या क्या जांच होगा, सिक्स बाय सिक्स आपकी आंखें चेक होंगी पहली बात, और भेंगापन और यदि आपका सटा घुटना है, सपाट पैर है, बोर लेग है और हकलाते हैं आप लोग, विकलांगता टेस्ट होगा। और अन्य जो समस्याएं हैं जो फायरमैन ड्यूटी आरक्षी के दौरान बाधा उत्पन्न करती हैं वो अयोग्य माना जाएगा। तो ये चीज़ें आपकी यहाँ पे टेस्ट होंगी। और चिकित्सा बोर्ड, नाक और फ्लैट फीट और दूरदृष्टि दोष, कलर विजन और श्रवण क्षमता आपकी चेक करेगा। तो इस तरह से आपका ओवरऑल जो भी आपका मेडिकल, जो आपके शरीर को जो ड्यूटी के दौरान आपका हानि पहुंचाता है, वो चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। तो ये चीज़ें होंगी। चरित्र आपका आवेदन करने के लिए अच्छा होना चाहिए। एक डाउट होगा कि एम्प्लॉयमेंट में आपका नाम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इसके लिए आवेदन कर, तो एम्प्लॉयमेंट में आपका है तो ठीक है मित्रों, नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का रूल है कि यदि आपने स्कूलिंग जो है उत्तराखंड बोर्ड से की है तो आपको एम्प्लॉयमेंट की कोई ज़रूरत नहीं है, ये साफ साफ रूल है। अब बात आती है आपके सवालों के जवाब की ओर। फिजिकल कैसा होगा तो हमने बता दिया, रिटर्न कैसा होगा वो हमने बता दिया। पहले क्या होगा तो पहले होगा मित्रों हमारा फिजिकल, फिर होगा हमारा रिटर्न। और बात करते हैं फिजिकल कब होगा, रिटर्न कब होगा। जो इसमें डेट दे रखी है मित्रों रिटर्न की, लिखित परीक्षा का अनुमानित समय जून 2022 दे रखी है। तो जून 2022 में दे रखा है तो फिजिकल आपका मार्च 2022 में हो सकता है। तो जून 2022 में यदि टेस्ट दे रखा है तो पुलिस मुख्यालय आपका फिजिकल मार्च 2022 में करवा सकता है। तो एक से दो महीने का समय आपको मिल सकता है। यदि आगे खिसकती है तो लगता है हमें साथियों, अब हमारे अकॉर्डिंग हमारा जैसा एक्सपीरियंस है, अप्रैल तक आपका फिजिकल होके जू जुलाई तक आपका, जून जुलाई अगस्त तक आपका पेपर होगा। तो फिजिकल की तैयारी आप लोग ज़रूर करना और लग मन लगा कर करना। मेडिकल कैसा होगा हमने बता दिया। बंदी रक्षा का फिजिकल इसी के साथ होने वाला है, बंदी रक्षा का फिजिकल इसी के साथ होगा, साथ साथ में होगा। और जनपद वाइज फिजिकल होगा, सब डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग होगा, तेरह के तेरह जनपद होगा, अपने अपने पुलिस लाइन में होगा। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और बहुत से हमारे कैंडिडेट हैं कि हम किस जगह से आवेदन करें, क्योंकि किसी जनपद में ज़्यादा वैकेंसी आती है। तो आपको बता दें मित्रों, इसमें अलग अलग फंडा होता है। कोई कहता है कि जिस क्षेत्र में ओबीसी ज़्यादा रहते हैं और वहाँ पे एससी वाले कम रहते हैं तो वहाँ पे एससी का ज़्यादा मौका रहता है, जो दूसरे ज़िले के एससी वाले अभ्यर्थी वहाँ जाकर एससी से आवेदन कर देते हैं। तो इस तरह से आंकड़ा लगाया जाता है। और जनरल वाले कैंडिडेट का तो सेम मेरिट हर जगह से उठती है, थोड़ा एस सी एस टी जो कास्ट हैं उनकी जो कैटेगरी है अलग अलग जनपद की उठ सकती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आप लोग जिस भी जनपद से भरो, बट आपको ध्यान रखना है कि आप लोगों को एक ही जनपद से भरना है, न कि दो से ज़्यादा जनपदों के लिए। एक ही जनपद से भरो, कहीं से भी भरो, ये आपको ध्यान रखना है। लगभग सौ डेढ़ सौ, सौ डेढ़ सौ पद इसमें हर जगह से हैं और जहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पे ज़्यादा पद रहते हैं, आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। ये चीज़ें हो गई मित्रों। अब बात आती है आयु सीमा बढ़ने के कोई चांस हैं तो एक एवरग्रीन सवाल, तो हमारे जो बेरोजगारों के लिए बने संगठन है उनकी लगातार मांग है और इकतीस दिसंबर को अंतिम मांग है थर्टी फर्स्ट के दिन कि आयु सीमा को बढ़ाने के। तो लगातार संघर्ष जारी है, तो इस बीच शासनादेश जारी हो जाता है तो हम आपको बता देंगे। अभी आपको बता दें चांस हैं बढ़ने के, क्योंकि लगातार प्रयत्नशील हैं, चुनाव का माहौल भी है, सरकार सुन सकती है हमारी बात। तो लगातार इसकी मांग भी उठ रही है। इकतीस को रैली का आयोजन भी है। बात आती है s.i भर्ती की विज्ञप्ति जनवरी में आएगी। तो आचार संहिता से पहले बताया जा रहा है कि s.i भर्ती भी हेतु विज्ञप्ति भी जारी हो जाएगी। तो I hope मेरे उत्तराखंड के भाई और बहनों, मैंने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए। रिटर्न कैसा होगा और फिजिकल कैसा होगा ये हमने बता दिया। रिटर्न का सिलेबस यदि आपको चाहिए तो हम अपने Whattsup में शेयर कर देंगे या वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर देंगे। तो आयोग के मुताबिक सामान्य पेपर होता है तो हम आपको अवगत करा देंगे। तो फिलहाल आप लोग हमसे इसका सिलेबस ले सकते हैं। लिंक है वीडियो हमारे ग्रुप की वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ज़रूर ले लें। हमारा Whattsup नंबर आपको मिलेगा नीचे, इसका सिलेबस आप लोग परीक्षा का सिलेबस ले सकते हैं और इस पीडीएफ को भी प्राप्त आप लोग हमारे Whattsup से कर सकते हैं, वहाँ हम आपको शेयर कर देंगे। तो वीडियो आपको कैसे लगे ज़रूर बताएं। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर एक अपडेट का समय रहते नोटिफिकेशन मिल जाए। और अपने दोस्तों को जिसको पूरी जानकारी इसकी नहीं है उसको शेयर करना मत भूलिए ताकि उनको भी इसकी फुल इन्फॉर्मेशन हो सके। तो गॉड ब्लेस you मित्रों, आपकी मेहनत रंग लाएगी यदि आप लोग खूब दिल लगाकर मेहनत करोगे तो हमारा साथ आपके साथ बना रहेगा। बस आप लोगों को मेहनत अपनी नहीं छोड़नी है। God bless you.